नमस्कार ये जम्मू टीवी है और आज हम बात करेंगे डोडा के दिवाकरजी से तो महराज शुनावी मौसम में क्या इरादा आज जम्मू में गोली दिमाके नहीं प्यार की बोली और ने मोके हैं जो इतने साल नहीं हो पाया मोदी जी कर रहे हैं शांती इस्थिर्ता और विकास जम्मू कश्मीर को मोदे पर विश्वास कमल का बटन दबाएं भाजपा की सरकार बनाएं अगली बड़ी खबर दो अक्टूबर को पीम का जारकंड दौरा होना है और उसके बाद जिस पर आज सब की नजरे हैं तो भासे लेकर शाम तक रहेंगी इस पर भी बात करेंगे वधान सवा चुनाव प्रचार जो अब आखरी चरण में जा रहा है यानि आखरी चरण जम फीर उंडी है जो भारत का माच पुरा है उसके लिए वहाँ पर फीर उंडी है तो आज ये तमान जो बड़ी खबरे हैं इनको विस्तार से बताएंगे लेकिन पहली बड़ी खबर जिससे आज के इस बुलिटिन की शुरुबात करेंगे और आपको बताना चाहेंगे किस त चापे मारी की गई है और ये बस अटैक आपने सुना होगा रियासी पे एक रियास्यू की बस पर हमला हुआ था रियासी बस अटैक मामले में शिकंजा कस्ना जारी कर दिया गया है अब नैशनल इंवेस्टिगीशन अजन्सी ने खुद मोर्चा संभाला है और जब कश्मी चापे मारी हो रही है और ये बदाय जा रहा है कि कई ऐसे आम लोग है या चानिय लोग है जो इस पूरे घट्डा क्रम के पीछे उनके तार जुड़े हुए हो सकते हैं आतनक वादियों से या फिर उन्होंने आतनक वादियों को गाइड किया होगा ये तमाम चीज़ें हो हो सकती हैं हलंकि फिलखाल स्फाबले में इनाय लगातार फान भीकर रही है और अभी क्या कुछ शुराग निकल कर सामबने आते हैं हलंकि कुछ गिरफ्तारियां भी इस पाबले में हुई थी जब यह बस हादसा हुआ था उसके बाद और भी कुछ हमले चहापर हुए थे लेकिन उसके बाद कुछ जर्फतारियां हुई थी लेकिन साथ तरीके से कोई चीज़ें या थोज चीज़ें निकल कर सापने नहीं आए थी आज ये बड़ी ख़बर जब कश्मीर में एनाई की छापेमारी जारी है और रियासी बस अटाइक बाबले में ये छापेमारी चल संजीव प्राशर अबार साथ हमारे से योगी इस कवर पर जादा जानकारी के लिए जोड़ चुके हैं संजीव ताज़ा जानकारी बताईएगा अभी कितने ठिकानों पर शापेमारी की गई है और शापेमारी के पीछे का पूरा जो मकसद है वो क्या है जी बिल्कुल अगर बात करें तो जिस तरह से नोजून को जो शर्दालों की बरी बास पर अतंकी हमला हो जाता है उसके बात की जाए तो लगातार जो तब भी शापेमारी जो की जा रही थी उसी के साथ साथा अगर आई सुबा की बात करते है तो आई तरगे सुबा जो के दोबारा आई शापर मारी की जा रही है। उसके 10-20 किलो मिटर के अंदर शापे मारी की जा रही है बही अगर बात करें तो लगवग 5-10 के बीच जो इस बगद ठिकानों पर शापे मारी की जा रही है संजीव क्या निकलने की संभावनाए है जब ये चापेमारी होगी और चापेमारी के बाद क्या अंदेशा है जो चीजे निकलकरा सकती है छो रियासी के अंदर होा था एक बस पर जी बिल्कुल अगर बात करते हैं तो जिस तरह से आज शापेमारी की जा रही है अगर पहले की बात करते हैं तो जिस तरह से पहले भी शापेमारी की गई थी और अगर बात करें तो जिस तरह से लग लग जो आदमी थे उनको उठाया गया था और कहिने कई जिनका पहले का सं गिरफ्तार कर लिया गया था जो अतंकियों के साथ जुड़ा हुआ था पहीं उसके बात करते हैं तो जिस तरहां से आज गवारा एक बार शापेमारी की जा रही है तो लगता है कुछ नो कुछ जूर सामने आएगा क्या और भी जैसे पहले भी गिरफ्तारिया होई थी संजी जब यह हादसा हुआ था क्यूंकि आजपास के इलाकों में भी जब आतंकवादी हमले लगातार हो रहे थे और कई स्थानिय लोगों पर भी शक पढ़ गया था कि क्या कोई आम लोग नहीं इनकी मदद कर रहा है इनकी साहिता कर रहा है और उनमें गिरफ्तारिया भी हुई थी यहाँ पर क्या कोई मदबूत या ठोस तरीके से पूरी चीज़ें जड़ से निकल कर सामने आ सकती है क्योंकि जब भी एनाय की छापेबारी होती है तो बहुत सारी कारवाईयां भी होती है जी बिलकुल अगर रियास जीली की बात करते हैं तो जिस तरह से हमने देखा क जब पिछले दिनों बस पर अतंकी हमला हुआ था उसके बाद लगातार कुछ आदमी जो उठाए गे थे पर उनी मेंसे अगर बात की जाए तो एक जो मेंन था वो सामने आ गया था जो अतंकियों की मदद कर रहा था वही अगर अभी की बात करते हैं तो जिस तरह से आज द इस चापे मारी की जा रही है और कहिन है कि अगर बात करते हैं तो बिलकुल आई कुछ नो कुछ सामने आ सकता है ठीके बहुत बहुत शुक्रिया आपका संजीवत अबाम जानकार इस साज़ा करने के लिए तो रियासी में जो बस हमला हुआ था उसको लेकर अभी फिलाल एनाएस ततर को चुट की है और चापे बारी की जा रही है तो आगे बढ़ेंगे आगावी चुनाव को लेकर इस प् प्रधान मंत्री मुदी जारखन पहुंचेंगे जारखन में अलगलक रैल्यू को संबोधित करेंगे ना सिर्फ प्रधान मंत्री मुदी बलके घ्रय मंत्री अमिस्कावी इस बार विधान सबाच चुनाव को लेकर गंभीर नजर आ रहे हैं और जब कश्मीर हर्याना के जनता पाल्टी की कटवरंदर में सरकार है लेकिन जारखन में ज्यम्म की सरकार है जहां पर बीजेपी विपक्ष में इस बार बीजेपी ने जारखन में अपनी जमीन को तयार करने के लिए कुछ बड़े कदम भी उठाए हैं कुछ परिवर्तन भी हुए हैं जिसमें उन्हें इस्कीफा देना पड़ा इस्कीफा देने के बाद वो मुख्यमंत्री पद से हट गए उन्होंने दाराज जी जाहिर की और अपनी पाल्टी के जो वत्रीप वो बीजेपी में शामिल हुए जिनका प्रभाव वहाँ पर कुछ जढ़ाओं पर देखने को मिलता है फ पहुँच चुका है जमीन पर देखा गया है क्या कुछ चल रहा है चुनाव होने की अब बहुत जल्दी संभावनाई भी है बहुत जल्द एलान हो जाए बिल्कुल शेतल आते जनता पाते इस बार कोई कसर छोड़ना नहीं चाहती है इसलिए जितने सिर्ष नेता है सभी जार्खंड का दौरा कर रहे हैं कल भी रक्षा मंत्री राजनाथ शिंग धनबाद में थे और उन्होंने वहां से परिवरतन यात्रा को संबोधित करते हुए लोगों को संबोधित करते हुए उनहोंने कहा कि परिवरतन होना जरूरी है जिस तरह क्यंदर में बीजेपी वहां मुझूद थे उनके सामने उन्होंने कहा कि जैमेम और कॉंग्रेस ये दो ऐसी पार्टी है जो हमेशा लूट के फेर में राती है और अभी तक का अगर आप रेकॉर्ड उठाएंगे तो वादा खिलापी की है जो जो वादा उन्होंने जनता से किया था जारकंड के लो हमेशा कहती है कि हम 247 चुनाव के लिए तयार रहते हैं ऐसे में जार्खण में जब चुनाव होंगी तो क्या एक नर्णीती होगी बीजेपी के पार और परदहान मंत्री मोधी का दूसरा दौरा तो यह बताता है कि कि अब वह किस तरह से गंभी रता और भी दिखाई जा रही है इंच नाव को लेकर और लगातार पिया मोधी घ्रह मंत्रिया बच्चा खुद मोचा संभाले हुए वक्त एक और चोटी से ब्रेक का है पर लो पांच में घर में राहू है और चोटे में शनी विराजबान है जैसे ही सूरी मंगल के पास आएगा क्या सूरी और मंगल माराज मतलब अगले मीने मोधी जी के निर्देतों में बाजपा सरकार आने वले जम्मू कश्मीर में है अब हर लगन होगा शुब लगन इस बाद जम्मू कश्मीर में आएगी बाजपा की सरकार जम्मू कश्मीर का नया सूरी उदे भी होगा और मंग आप भी मोदी के भुरोसे पर विश्वास कर भाजपा को वोट दे